दोस्तों, जब भी आप एक refrigerator को लेने के लिए मार्केट में जाते हैं तो सेल्समैन आपसे कुछ इस तरह का सवाल जरूर पूछता है, जैसे कि single door, double door, triple door और साइड बाय साइड में कौन सा refrigerator आपको लेना है, कितने लीटर कैपेसिटी का refrigerator लेना है, किस ब्रांड का लेना है, कौन सा मॉडल लेना है, किस बजट में लेना है, इन्वर्टर लेना है या फिर नॉन इन्वर्टर लेना है। अगर आप पहली बार कोई refrigerator को लेने के लिए मार्केट में गए होंगे तो सेल्समैन की इन बातों को सुनकर आप काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे और आपके इन्हीं कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज इस video को बनाया हूँ, जिसमें इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हुए top five best refrigerator in India 2024 की जानकारी देंगे, जिसमें आपको best build quality, long life lasting एवं अच्छी कूलिंग परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास कुमार और आप देख रहे हैं VP ADVICE यूट्यूब चैनल को। भाई दोस्तों, इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों, कोई भी refrigerator को खरीदने से पहले इस video में बताए गए सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान में रखकर आपको अपने यूजेज और रिक्वायरमेंट के अनुसार एक best refrigerator को लेना चाहिए। इस समय फोर टाइप के refrigerator आते हैं इंडिया में, जिसमें आपको single door, double door, triple door और साइड बाय साइड के मॉडल देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन इन सभी refrigerator में लुक, डिजाइन और कैपेसिटी के अलावा मेजर डिफरेंस इनके टेक्नोलॉजी में देखने के लिए मिलता है। सिंगल डोर के सभी refrigerator में डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, वहीं पे अन्य सभी refrigerator के अंदर पोस्ट फ्री टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है। इसका मतलब जितने भी सिंगल डोर के refrigerator आते हैं उसके फ्रीजर में जब भी आप आइसक्रीम या फिर आइस क्यूब को तैयार करने के लिए रखते हैं तो इस refrigerator के फ्रीजर बॉल के ऊपर भी बर्फ जम जाता है, जिसे आपको मैनुअल रूप से हटाना पड़ता है। वहीं पे जितने भी फ्रॉस्ट फ्री टेक्नोलॉजी के refrigerator आते हैं, इन refrigerator के फ्रीजर में जो भी चीजों को आप आइस में कन्वर्ट करने के लिए रखते हैं, ये फ्रीजर सिर्फ उन्हीं चीजों को आइस में कन्वर्ट करता है और कभी भी फ्रीजर बॉल के ऊपर बर्फ नहीं जमता है, जिसे आपको मैनुअल रूप से क्लीन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। नंबर सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि हमें इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी में किस टेक्नोलॉजी का refrigerator लेना चाहिए। तो यहाँ पे आपको 100% इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी वाला ही refrigerator लेना चाहिए, क्योंकि इस refrigerator में टेम्परेचर के अनुसार कूलिंग एडजस्ट होती है, जिससे कि ये refrigerator कम मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है और ये refrigerator कम मात्रा में नॉइज भी क्रिएट करता है। वहीं पे नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी वाले refrigerator फिक्स स्पीड पे काम करता है, जिससे कि ये refrigerator ज्यादा मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है और ज्यादा नॉइज क्रिएट करता है। नंबर थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है हमें कितने लीटर कैपेसिटी का refrigerator लेना चाहिए। तो ये टोटली आपके यूज और फैमिली मेंबर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके फैमिली में दो से चार मेंबर हैं तो यहाँ पे आपको 160 लीटर से लेकर 200 लीटर कैपेसिटी का refrigerator लेना चाहिए। अगर आपके फैमिली में चार से छह मेंबर हैं तो यहाँ पे आपको 200 लीटर से लेकर 260 लीटर कैपेसिटी के refrigerator को लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको refrigerator का प्रोफेशनल यूज करना है, जैसे आपको शॉप पे यूज करना है या फिर होटल में यूज करना है, तो यहाँ पे आपको 300 लीटर से लेकर 500 लीटर कैपेसिटी के refrigerator को लेना चाहिए। नंबर फोर इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है बजट। दोस्तों, refrigerator लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट होता है। एक बार अगर आप अपने घर के लिए खरीद लेते हैं तो कई सालों तक आपके घर में यूज होते रहता है, इसलिए refrigerator को इन फ्यूचर यूज को देखकर ही खरीदना चाहिए और आपको हमेशा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और लेटेस्ट मॉडल वाला ही refrigerator लेना चाहिए। किसी भी कंपनी के refrigerator को खरीदने से पहले उसका सर्विस नेटवर्क को जरूर चेक करें अपनी सिटी में और आप सिर्फ उन्हीं कंपनी के refrigerator को खरीदें जिसका सर्विस सेंटर आपके नियरेस्ट सिटी में अवेलेबल हो। दोस्तों, अगर आपको इस video की जानकारी अभी तक थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज आप इस video को लाइक और शेयर जरूर करें और इसी तरह के यूजफुल video देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए दोस्तों, इन्हीं सब इंपॉर्टेंट पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आज इस video में top 5 best refrigerator की जानकारी दे रहा हूं और इन सभी refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक आपको video डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप इन refrigerator को ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो हमारे लिंक को क्लिक करके खरीद सकते हैं। best refrigerator की मेरी लिस्ट में नंबर 5 पे आता है सैमसंग की तरफ से 189 litre 5 star rating single door refrigerator. Samsung का ये refrigerator डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी के साथ आता है और इसमें आपको इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलता है, जिससे कि ये refrigerator काफी कम मात्रा में मात्र 131 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। सैमसंग का ये refrigerator आता है स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ, जो कि 100 से लेकर 300 वोल्ट तक काम करता है। इसका मतलब इस refrigerator में आपको अलग से किसी भी तरह का कोई भी स्टेबलाइजर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है और इस refrigerator में आपको टफन ग्लास शेल्फ मिलता है, जिसके ऊपर आप 175 केजी तक वेट रख सकते हैं। सैमसंग के इस refrigerator में आपको लार्ज बोतल स्पेस मिल जाता है, जिससे कि आप इस refrigerator में 2 लीटर तक की बोतल को रख सकते हैं और इसमें आपको लार्ज वेजिटेबल्स बॉक्स भी देखने के लिए मिलता है। सैमसंग का ये refrigerator स्टैंड विथ ड्रावर के साथ आता है, जिससे कि इसके ड्रावर में बिना फ्रिज में रखे जाने वाले किसी भी फ्रूट और सब्जी को रख सकते हैं। इस refrigerator को आप इस समय खरीद पाएंगे सेवनटीन थाउजेंड रुपीज में और सैमसंग कंपनी आपको देगी 1 ईयर की comprehensive warranty and 20 year warranty on compressor. Samsung के इस refrigerator के कुछ प्रो एंड कॉन्स को video डिस्प्ले के ऊपर मेंशन कर दिया गया है, जिसे आप video पॉज करके देख सकते हैं और इस refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक भी आपको video डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप इस refrigerator का करंट प्राइस और ऑफर प्राइस भी चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। best refrigerator की मेरी लिस्ट में नंबर 4 पे आता है LG single door refrigerator. LG के इस refrigerator में आपको इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी और 5 स्टार एनर्जी रेटिंग देखने के लिए मिलता है, जिससे कि refrigerator काफी कम मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। एलजी के इस refrigerator में आपको डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने के लिए मिलता है और ये refrigerator moist and fresh technology के साथ आता है, जिससे कि इस refrigerator के वेजिटेबल्स और फ्रूट के ऊपर बैक्टीरिया और स्मेल क्रिएट नहीं होता है। एलजी की इस refrigerator में आपको टफन ग्लास शेल्फ, लार्ज बोतल स्पेस और लार्ज वेजिटेबल्स बॉक्स मिल जाता है और ये refrigerator स्टैंड विथ ड्रावर के साथ आता है और इस refrigerator में आपको फास्ट आइस मेकिंग देखने के लिए मिलता है, जिससे कि इस refrigerator के फ्रीजर में किसी भी refrigerator के मुकाबले कम टाइम में आइस मेकिंग कर सकते हैं। एलजी का ये refrigerator 185 लीटर, 190 लीटर, 205 लीटर और 224 लीटर के कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिसके प्राइस और की फीचर्स डिफरेंस को आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एलजी इस मॉडल के ऊपर 1 साल की कंप्लीट वारंटी देती है और 10 साल कंप्रेसर के ऊपर वारंटी देती है। इस refrigerator के कुछ प्रो एंड कॉन्स को डिस्प्ले के ऊपर मेंशन कर दिया है, जिसे आप video पॉज करके देख सकते हैं।
इन सभी साइज के refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप इन refrigerator का करंट प्राइस भी चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। best Refrigerator की मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है एलजी की तरफ से डबल डोर refrigerator. एलजी के इस refrigerator में आपको फोर्स फ्री टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलता है और ये refrigerator आता है इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी के साथ और इसके अंदर आपको स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने के लिए मिलता है। एलजी का ये refrigerator लुक वाइज काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है क्योंकि ये refrigerator स्टेनलेस स्टील फिनिश के साथ आता है और इस refrigerator में आपको टफन ग्लास शेल्फ, लार्ज बोतल स्पेस और लार्ज वेजिटेबल्स बॉक्स मिल जाता है। इसके साथ ही इस refrigerator में आपको डोर कूलिंग देखने के लिए मिलता है। इसका मतलब डोर एरिया के पास रखे हुए बोतल को ठंडा करने के लिए अलग से कूलिंग वेंट दिया गया है। एलजी का ये refrigerator 240 लीटर, 242 लीटर, 308 लीटर और 360 लीटर के कैपेसिटी में available है, जिसका कंपैरिजन चार्ट आप डिस्प्ले के ऊपर देख सकते हैं। एलजी के इस refrigerator में आपको कंप्लीट वारंटी एक साल की मिलती है और 10 साल कंप्रेसर के ऊपर वारंटी मिलती है। इस refrigerator के कुछ प्रो एंड कॉन्स को डिस्प्ले के ऊपर मेंशन कर दिया है, जिसे आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। इन सभी साइज के refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप इस refrigerator का करंट प्राइस भी चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। best Refrigerator की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आता है सैमसंग की तरफ से डबल डोर refrigerator. सैमसंग के इस refrigerator में आपको काफी ज्यादा प्रीमियम लुक और स्टेनलेस स्टील फिनिश देखने के लिए मिलता है और ये refrigerator फ्रॉस्ट फ्री टेक्नोलॉजी के साथ आता है और इसमें आपको इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने के लिए मिलता है। सैमसंग का ये refrigerator एक कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी के साथ आने वाला refrigerator है। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि refrigerator में दो सेक्शन होते हैं, एक फ्रिज का होता है, दूसरा फ्रीजर का होता है। तो फ्रीजर सेक्शन को फ्रिज सेक्शन बनाकर इस्तेमाल करने की टेक्नोलॉजी को कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी बोलते हैं। इसके लिए सैमसंग के इस refrigerator के डोर के ऊपर सेटिंग्स बटन दिए गए हैं, जिसका यूज करके आप कन्वर्टेबल टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। सैमसंग के इस refrigerator में आपको टफन ग्लास शेल्फ, लार्ज बोतल स्पेस और लार्ज वेजिटेबल्स बॉक्स मिलता है और इस refrigerator को खास बनाता है इसका डिजिटल डिस्प्ले जो कि फ्रीजर डोर के ऊपर लगा हुआ है। ये refrigerator 236 लीटर, 256 लीटर, 301 लीटर, 322 लीटर, 336 लीटर और 385 लीटर के साइज में available है। सैमसंग के इन सभी साइज के refrigerator का कंपैरिजन चार्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। सैमसंग कंपनी इस refrigerator पे कंप्लीट प्रोडक्ट की एक साल की वारंटी देती है और 20 ईयर की वारंटी कंप्रेसर के ऊपर देती है। इस refrigerator के कुछ प्रो एंड कॉन्स को आप डिस्प्ले के ऊपर देख सकते हैं और इन सभी साइज के refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप इन refrigerator का करंट प्राइस भी चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। best Refrigerator की मेरी लिस्ट में नंबर वन पे आता है Whirlpool triple door refrigerator. Whirlpool का ये refrigerator जर्मन स्टील से बना है, जो कि देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है और वर्लपूल की इस refrigerator में आपको फर्स्ट फ्री टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलता है और ये refrigerator इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जिससे कि वर्लपूल क्लेम करता है कि ये refrigerator एक सीएफएल बल्ब से भी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है।
ये refrigerator स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ आता है और इस refrigerator के टॉप में फ्रीजर, मिडिल में फ्रिज और बॉटम में वेजिटेबल्स बॉक्स मिलता है। ये refrigerator के अंदर आपको टफन ग्लास सेल्फ मिलता है और ये refrigerator आता है बिग साइज वेजिटेबल्स बॉक्स के साथ और इसमें आपको लार्ज साइज बोतल स्पेस भी मिलता है। वर्लपूल के इस refrigerator के फ्रिज और फ्रीजर में टेम्परेचर कंट्रोलिंग नॉब मिलता है, जिसकी हेल्प से आप इस फ्रिज और फ्रीजर के टेम्परेचर को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। और इस refrigerator में six sense active fresh technology देखने के लिए मिलता है, जिससे कि इस refrigerator में ज़्यादा दिनों तक फल और सब्जी फ्रेश रखते हैं। वर्लपूल के इस refrigerator में एक जियो लाइट टेक्नोलॉजी और एक माइक्रो ब्लॉक टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलता है, जिससे कि इस फ्रिज में रखे हुए फल और सब्जी के ऊपर बैक्टीरिया क्रिएट नहीं होता है। और ये refrigerator 240 लीटर, 260 लीटर, 300 लीटर और 330 लीटर के साइज में आता है। इन सभी साइज के डिफरेंस को आप वीडियो डिस्प्ले के ऊपर देख सकते हैं। वर्लपूल कंपनी इस refrigerator के ऊपर एक साल की कंप्लीट वारंटी देती है और 10 साल कंप्रेसर के ऊपर वारंटी देती है। और इस refrigerator के कुछ प्रो एंड कॉन्स को वीडियो डिस्प्ले के ऊपर मेंशन कर दिया है, जिसे आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। इन सभी साइज के refrigerator का डिस्काउंटेड प्राइस लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर जाकर आप इस refrigerator का करंट प्राइस भी चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। इस video में इतना ही दोस्तों, आगे की video देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। video की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज आप इस video को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you, धन्यवाद।